हेलो फ्रेंड्स, मैं Rajendra Patel, assistant professor from Narsinhbhai Patel college of computer studies and management Kadi से। आज जैसे कि मैंने आपको पहले आगे के लेक्चर में बताया था, आगे के सेशन में बताया था कि मैं आपको हर रोज हर एक नई नई चीज सिखाऊंगा। तो सोचो आज मैं कंप्यूटर फील्ड में कुछ नया लेकर आया हूँ। सोचो कि हर रोज हम लोग कंप्यूटर, हर रोज हम लोग मोबाइल देखते हैं, मोबाइल के अंदर हर रोज हम लोग कोई ना कोई वेबसाइट सर्च करते हैं। तो देखिए, सोचिए जरा कि अगर आपकी खुद की वेबसाइट हो और आपकी खुद की वेबसाइट लोग सर्च करें, ठीक है, तो हम इसके जरिए आपको इतना तो पता चल ही जाएगा कि आज हम लोग क्या सीखने वाले हैं। तो आज हम लोग ये सीखने वाले हैं कि हम लोग अपनी खुद की वेबसाइट कैसे बना सकते हैं। दरअसल वेबसाइट दो तरह की होती है, स्टैटिक और डायनामिक। जब हम स्टैटिक वेबसाइट बनाते हैं तो हमें नॉर्मल एक लैंग्वेज सीखनी पड़ती है एच टी एम एल, और अगर हम डायनामिक डायनामिक वेबसाइट बनाने जा रहे हैं तो हमें एच टी एम एल के साथ स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज भी सीखनी पड़ती है और तो अदर लैंग्वेजेस भी सीखनी पड़ती है। लेकिन अभी अभी हम जो बनाने जा रहे हैं वो एक नॉर्मल स्टैटिक वेबसाइट बनाने जा रहे हैं। अगर स्टैटिक वेबसाइट बनानी है तो हमें बेसिकली कुछ नॉलेज होना चाहिए एच टी एम एल language का, जिसको हम हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज बोलते हैं। एच टी एम एल एक ऐसी लैंग्वेज है जो हर एक हर एक बार टैग के अंदर लिखी जाती है, उसके कुछ पोर्शन होते हैं और वो पोर्शन के जरिए हम लोग वो डेटा एंटर करते हैं और तब जाके उसको हम एक्सप्लोरर में रन करते हैं। फिर अपनी साइट तैयार करके उसको हम होस्टिंग करेंगे। होस्टिंग करने के बाद वो कैसे डिस्प्ले होती है वो भी हम देख सकते हैं, ठीक है। अगर खुद की वेबसाइट बनानी है तो फॉलो कीजिए हमारे वीडियोस को, कंटिन्यूअसली देखते रहिए सीक्वेंस में। जैसे जैसे भी हम लोग वेबसाइट बनाते जाएंगे आपको पता चल जाएगा, चलता ही जाएगा कि कैसे कैसे स्टैटिक और डायनामिक वेबसाइट तैयार होती है। लेकिन आपको एक बात बता दूं कि अगर आपको स्टैटिक या डायनामिक वेबसाइट बनानी है, कोई भी स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज यूज कर रहे हो, कोई भी सॉफ्टवेयर यूज कर रहे हो, कोई भी टेक्नोलॉजी यूज कर रहे हो, लेकिन इसके लिए आपको बेसिक एच टी एम एल का नॉलेज होना बहुत जरूरी है। अगर एच टी एम एल का नॉलेज आपके पास नहीं है तो आप लोग वेबसाइट बनाना शुरू नहीं कर सकते, ठीक है। तो इसीलिए चलो हम लोग शुरू करते हैं आज से हमारा एच टी एम एल का सेशन। और एच टी एम एल के बेसिक स्टार्टिंग से हम देख रहे देखते हैं कैसे शुरू होता है एच टी एम एल, कैसे प्रोग्राम सेव होते हैं और कैसे उस प्रोग्राम को हम एग्जीक्यूट करते हैं, ठीक है। चलो तो अब हम यहाँ से डायरेक्टली जंप कर रहे हैं मेरी स्क्रीन की ओर।
हाँ दोस्तों, तो हम लोग यहाँ पर शुरू करने जा रहे हैं हमारा प्रैक्टिकल सेशन। प्रैक्टिकल सेशन में सबसे पहले हमें एच टी एम एल में प्रैक्टिकल सेशन करना है, तो हमें ये पता होना चाहिए कि हम कैसे एच टी एम एल में प्रैक्टिकल कर सकते हैं और कहाँ पर स्टोर करते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें एक डायरेक्टरी यानी कि फोल्डर बना देना है जहाँ पर हमें अपनी साइट सेव करनी है। यहाँ पर मैंने बना दिया है डी कॉलम में H T M L lecture video करके, तो वहाँ पर मैं अपनी साइट स्टोर करूँगा और वहाँ से हम वर्कआउट करेंगे। सबसे पहले हमने ये बना दिया। दूसरा, हम प्रोग्राम किस में टाइप करेंगे, कहाँ पर लिखेंगे, ये हमें पता होना चाहिए। नॉर्मली एच टी एम एल का प्रोग्राम लिखने के लिए आ, सबसे ज़्यादा तो कोई भी टेक्स्ट एडिटर चलेगा, लेकिन टेक्स्ट एडिटर के लिए यहाँ पर मोस्ट कॉमनली हम लोग नोटपैड यूज़ करते हैं या तो नोटपैड प्लस प्लस यूज़ करते हैं। यहाँ पर मैंने नोटपैड प्लस प्लस एक ओपन किया है।
जहां पर मैं न्यू फाइल एक ओपन कर देता हूँ। अब मैं जो भी प्रोग्राम बनाऊंगा यहाँ से बनाऊंगा। मैंने पहले बताया था कि एच टी एम एल एक टैग लैंग्वेज है जो हाइपरटेक्स्ट मार्कअप के नाम से जानी जाती है। यहाँ पर कोई भी एच टी एम एल प्रोग्राम शुरू करने से पहले हम एच टी एम एल को यहाँ पर डिक्लेयर कर देते हैं एच टी एम एल, और हर एक ओपनिंग टैग का क्लोजिंग टैग भी हम यहाँ पर और लिखेंगे एच टी एम एल, क्योंकि उसके साथ में ही लिखने से क्या फायदा होगा वो मैं आपको बता दूं। तो क्या लास्ट में हमें पता चल जाएगा कि कौन कोई रह नहीं जाएगा क्लोजिंग टैग करने के लिए। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने एक H T M L tag open किया और एच टी एम एल यहाँ पर क्लोज किया। अब मैं जब एच टी एम एल शुरू कर रहा हूँ तो मुझे एच टी एम एल को पेज को पहले सबसे पहले सेव करना पड़ेगा। तो उसको सेव करने के लिए फाइल में जाना है, सेव पर क्लिक करना है फर्स्ट टाइम पर। अब जहाँ पर हमें सेव करना है वो है हमने डी ड्राइव में कुछ फोल्डर बनाया था H T M L video करके, तो मैं डी ड्राइव में चला जाऊंगा। वहां पर मैंने फोल्डर बनाया था H T M L lecture video करके। तो यहाँ पर मैं मेरा पेज बना रहा हूँ। सपोज कि मेरा फर्स्ट पेज है, तो यहाँ पर मैं होम करके पेज बना रहा हूँ, होम। और याद रखिए दोस्तों, यहाँ पर H T M L page बना रहा है तो उसका एक्सटेंशन डालना बहुत जरूरी है। तो यहाँ पर उसका एक्सटेंशन है dot H T M L, मैंने ये उसका एक्सटेंशन डाल दिया। अब मैं उसको सेव कर रहा हूँ। जैसे ही मैं सेव करूंगा, देखो यहाँ पर इसका कलर चेंज हो गया और उसके साथ साथ मुझे नोटिफिकेशन भी मिल रहा है कि ये इसका ओपनिंग, इसके साथ में ये उसका क्लोजिंग है। तो यहाँ पर अब मैं शुरू कर रहा हूँ। सबसे पहले एच टी एम एल जैसे ही डालते हैं और उस पेज को हम एग्जीक्यूट करेंगे। तो एग्जीक्यूट करने के लिए भी मैं आपको बता दूं, इसके लिए हमें हमारे पास एक ब्राउजर होना चाहिए। ब्राउजर मतलब जहां पर हम अपनी वेबसाइट ओपन करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने जो किया, वहां पर जो पेज मैंने बनाया, तो यहाँ पर मैं डायरेक्टली उसके ऊपर क्लिक करूंगा तो वो एक ब्राउजर में ओपन हो जाएगा। अभी पेज के अंदर कुछ भी नहीं डाला हुआ है तो वो नॉर्मल यहाँ पर पाथ दिखाएगा और ये जो मेरा पेज है वो फ्रंट फर्स्ट पेज है। अब मैं उसके अंदर वापस चेंज कर रहा हूँ, तो यहाँ पर मैं ओपन कर रहा हूँ। इसमें मैं पहला उसका एक सब टैग डाल रहा हूँ जिसको मैंने हेड बोलते हैं। यहाँ पर जैसे ही मैंने हेड डाला तो उसका मैं अभी क्लोजिंग भी डाल देता हूँ। अब मैं आपको बता दूं, ये हेड टैग जो है वो और हमारे पेज का जो हेडिंग पोर्शन है उसके अंदर हम इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि हमें हमारी वेबसाइट का टाइटल डिस्प्ले करवाना हो या तो कोई और फाइल लिंक करवानी हो, जैसे कि सी एस एस, जब भी हम ज़्यादा डिजाइनिंग करना चाहते हैं तो हम सी एस एस करके उसका डीपली कोडिंग ले सकते हैं। सो, यहाँ पर सी एस एस कोई फाइल लिंक करना हो तो सब हम सब वो सब यहाँ पर हेड पोर्शन में डिक्लेयर करते हैं, जो हमारी बॉडी पोर्शन में हम यूज नहीं करते। तो ऑलमोस्ट यहाँ पर मैंने हेड करके टैग ले लिया। यहाँ पर मैं एक उसका हेड का जो पोर्शन है उसमें टाइटल टैग डाल रहा हूँ जो हमारी वेबसाइट का डालना है। यहाँ पर मैंने टाइटल टैग डाल दिया तो उसका भी मैंने क्लोजिंग डाल दिया। अब मैं यहाँ पर टाइटल के बीच में मैं टाइटल डाल रहा हूँ। यह हमारा ये एच टी एम एल का सेशन है, तो यहाँ पर मैं डाल रहा हूँ H T M L lecture.
देखिए H T M L lecture करके मैंने मेरी साइट का टाइटल दिया है। अभी मैंने H T M L tag शुरू किया है, यहाँ पर मैंने हेड टैग कंप्लीट किया। अगर यहाँ पर मुझे कोई और भी चीज डालनी है तो यहाँ पर मैं लिंक कर सकता हूँ, कोई भी फाइल यहाँ पर ऐड कर सकता हूँ, सी एस एस डिक्लेयर कर सकता हूँ और कोई कोड भी कर सकता हूँ, सी एस एस का कोड भी कर सकता हूँ। लेकिन अभी मैं यहाँ पर हेड टैग में सिर्फ इतना इस्तेमाल करता हूँ। अब हेड टैग के जरिए हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि हेड टैग में जो हमने टाइटल टैग डाला तो टाइटल टैग में हम ऑलवेज यहाँ पर डालते हैं। देखो यहाँ पर जैसे कि ये टाइटल है, वैसे हमारी साइट का यहाँ पर टाइटल आएगा ये H T M L lecture करके। तो देखते हैं कैसे आता है। तो हमने जो पेज एग्जीक्यूट किया था वो ये था। तो अब उसको हम वापस रिफ्रेश कर सकते हैं या तो फिर आ, उसको एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए जब तक हमने अभी रिफ्रेश किया है लेकिन उस पेज को हमने सेव किया है कि नहीं वो हम देख लेते हैं। इस पेज को हमने अब तक सेव नहीं किया है तो हमें वापस उसको सेव पर क्लिक कर देना है। एक बार सेव कर दिया मतलब अब वो पेज को मैं रिफ्रेश करूंगा तो क्या चेंज होगा वो देखते हैं हम लोग। देखिए जहां पर पूरा पाथ दिखाई दिया जाता था वहां पर अब मैंने जो भी हेडिंग डाला वो H T M L lecture करके आ गया। ऐसा नहीं है कि कोई भी यहाँ पर हेडिंग आएगा, यहाँ पर मैं जैसे भी हेडिंग चेंज करूंगा वहां पर भी चेंज हो जाएगा। जैसे कि H T M L practical कर रहा हूं मैं, अब मैं उसको सेव कर दिया मैंने, जैसे ही सेव किया अब मैं उसको रिफ्रेश करता हूं वापस तो यहाँ पर H T M L practical हो गया। So that is the first thing we have to provide our title in individual page. If we have to provide the same title then we will declare the uh, same title. If we have to change our uh, title then we are declare the some another thing on the another page. अब यहाँ पर मैं डाल रहा हूँ, ये जो पोर्शन था वो हमारा हेड पोर्शन था। अब ये जो पोर्शन है हमारा एक्सप्लोरर के अंदर वो हमारा बॉडी पोर्शन है। इस बॉडी पोर्शन के अंदर हम बहुत कुछ डाल सकते हैं। तो बॉडी पोर्शन के अंदर कुछ भी डालने से पहले हमारे यहाँ पर बॉडी टैग हम लोग डिक्लेयर करते हैं और उसको क्लोज भी करते हैं। ये मैंने बॉडी टैग क्लोज किया। अब ये जो बॉडी टैग है यहाँ इसके अंदर मैं कुछ भी टाइपिंग करूंगा, यहाँ पर मैंने दो सेंटेंस भी लिखे, this is sample page, this is my first page. अब मैं उसको सेव करता हूँ, उसके बाद मैं वापस पेज में जाके उसको एग्जीक्यूट करता हूँ। तो देखिए यहाँ पर कंटिन्यूअसली आ रहा है this is sample page, this is my first page. मतलब मीन्स हमें अगर यहाँ पर अलग अलग लाइन करनी है तो उसके लिए भी हमें कुछ और टैग यूज करने पड़ेंगे। तो यहाँ पर एक और टैग है बी आर करके। बी आर टैग मतलब ब्रेक लाइन। ब्रेक लाइन मतलब हम लोग अब नई नई लाइन में जा सकते हैं। उसको सेव करिए, फिर एग्जीक्यूट करिए, एफ फाइव प्रेस करते हैं तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली खुद भी चला जाएगा। तो ये जो है यहाँ पर देखिए, just I will be zoom it, so we have to clear display.
यहाँ पर देखिए जो जो भी कंटेंट मैंने लिखे वो सेम टू सेम वहां पर डिस्प्ले, और भी कई टैग है जो same to same content content लिखे जाएंगे, हम लोग देखते रहेंगे ऐसे ऐसे। लेकिन यहाँ पर और बॉडी टैग में हमें कुछ बैकग्राउंड के चेंज करना है, क्या क्या कर सकते हैं वो हम यहाँ पर लिखते हैं। तो यहाँ पर मैं देख रहा हूँ उसका एक, यहाँ पर हम लोग उसके एट्रीब्यूट्स डिक्लेयर करेंगे। एट्रीब्यूट्स मतलब कि जो भी इफेक्ट देना है तो उसके साथ हम क्या क्या इफेक्ट दे सकते हैं वो देखते हैं। तो यहाँ पर मुझे बैकग्राउंड कलर चेंज करना है तो यहाँ पर मैं डाल सकता हूँ बीजी कलर, ये बॉडी का एट्रीब्यूट है बीजी कलर। उसके साथ साथ कई और जगह पर भी हम यूज कर सकते हैं। इक्वल टू यहाँ पर अगर मैंने रेड दे दिया तो हमारा बॉडी का जो भी कलर है वो पूरा रेड हो जाएगा। एफ फाइव करते ही देखिए तुरंत रेड हो गया। अगर चेंज करना है तो यहाँ से हम चेंज भी कर सकते हैं, जैसे कि लाइट ब्लू, उसको मैं एग्जीक्यूट करता हूँ तो it will be blue, light blue. अगर लाइट रेड करना है, लाइट येलो करना है, डायरेक्टली कोई भी कलर आप करो तो यहाँ पर एग्जीक्यूट होगा और वो कलर भी डिस्प्ले होगा। नाउ ये जो था वो कलर था, उसके अलावा हमें सपोज कि कलर नहीं चाहिए लेकिन हमें आ, कोई इमेज चाहिए तो यहाँ पर इमेज भी हम डाल सकते हैं, जैसे कि बैकग्राउंड करके उसका एट्रीब्यूट है, यहाँ पर इक्वल टू करके हमें यहाँ पर इमेज का पाथ देना है। जैसे कि मैं यहाँ पर एक इमेज ले रहा हूँ, नॉर्मल इमेज को कॉपी पेस्ट करके अपने फोल्डर में डाल देता हूँ, जहां से मुझे डायरेक्टली पाथ देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मैं क्या करूंगा, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, जो नाम है वही, क्योंकि जहां पर हम लोगों ने अगर सेम दिया है तो सेम में क्या फर्क पड़ सकता है, तो क्योंकि हमें बार बार वो कहीं से लेना नहीं पड़ रहा है, पूरा पाथ नहीं डालना पड़ेगा। यहाँ पर अगर कहीं और से आप ले, ले, लेते हो तो उसका पूरा पाथ डालना पड़ेगा। डॉट जे पी जी करके वो इमेज है तो मैंने यहाँ पर डॉट जे पी जी डाल दिया। अब इस फाइल को मैं सेव कर लेता हूँ, फिर यहाँ पर जाके हमारे प्रोग्राम में एग्जीक्यूट करता हूँ। तो देखिए बैकग्राउंड में पूरा इमेज आ गया। ये तो नॉर्मल हम लोगों ने इमेज बना दी है, हमने जो सेंटेंस लिखे हैं वो थे। ऐसे भी हम बहुत एट्रीब्यूट यहाँ पर डिक्लेयर कर सकते हैं, जैसे कि फॉन्ट करना है, हाइट, वेट, स्टाइल अलग अलग डाल सकते हैं। तो ये सब एट्रीब्यूट यहाँ पर यूज कर सकते हैं। इसके अलावा इन सारे जो भी टेक्स्ट लिखते हैं उसमें भी हम एट्रीब्यूट डाल सकते हैं। हम चाहे तो यहाँ पर कंट्रोल भी डाल सकते हैं, जैसे कि टेक्स्ट बॉक्स है, लेबल है, कॉम्बो बॉक्स है, ड्रॉप डाउन है। लेकिन जैसे जैसे हम प्रोग्राम करेंगे वैसे वैसे हम आगे कंटिन्यूस करेंगे। ये हमारे आज के सेशन का फर्स्ट सेशन का पोर्शन था कि हमें कैसे उसका टाइटल देना है, कैसे बॉडी पोर्शन में टेक्स्ट डिस्प्ले करवाने हैं। अब हम नेक्स्ट सेशन में देखेंगे कि यहाँ पर कंट्रोल कैसे लेते हैं। एक नॉर्मल फॉर्म रजिस्टर कर रजिस्ट्रेशन फॉर्म तैयार करेंगे और उसके अंदर सारे कंट्रोल लेकर आगे का वर्कआउट करेंगे। इमेज कैसे लेते हैं वो भी देखेंगे, लिंक कैसे लेते हैं वो भी देखेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर हम ये आज का सेशन ख़त्म करते हैं और नेक्स्ट सेशन में आगे और प्रोग्राम देखेंगे, जहाँ से हमें और भी पता चलेगा कि कैसे कैसे हम प्रोग्राम कर सकते हैं।
हाँ, तो दोस्तों हम लोगों ने देखा कि एच टी एम एल के अंदर कैसे हम लोग हेड पार्ट डिक्लेयर कर सकते हैं और बॉडी पार्ट डिक्लेयर कर सकते हैं। हेड के अंदर टाइटल कैसे देते हैं, हमारी साइट का टाइटल कैसे आएगा, वो सब हमने देखा, कैसे पेज सेव होते हैं वो भी देख लिया। अब देखते हैं आगे नेक्स्ट सेशन में हम लोग ये भी देखेंगे कि बॉडी पोर्शन में अलग अलग कंट्रोल कैसे डालते हैं, अलग अलग चेंजेस कैसे करते हैं। आज के कंट्रोल में तो बहुत कुछ एट्रीब्यूट्स भी सीख लिए कुछ, तो कंटिन्यूअस हमारे सेशन को कंटिन्यूअस फॉलो करिए, कंटिन्यूअस लर्न आउट करिए। जैसे जैसे आप लर्न करोगे वैसे वैसे आपको पता चलता जाएगा। ठीक है, अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक करना मत भूलिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करके बेल पर टिक कर लीजिए, जिससे जैसे भी हमारा नया वीडियो अपलोड हो तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। Okay, thank you.